तो आज किस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले lenses के उपर और यह है 26x telephoto lens जिसकी मदद से आप किसी भी phone में 26x optical zoom को अचीव कर सकते हैं और यहाँ पर मैंने मदद में लिया है Redmi Note 8 Pro जिसके अंदर आपको 64 में का पिक्सल का primary camera sensor देखने के लिए मिलता है और वहीं पर digital zoom वाली image को आप देख सकते हैं तो आज किस वीडियो के इंदर हम बात करने वाले हैं lenses के उपर इस lens के साथ साथ मैं आपको दो lens और दिखा हूँगा तो चलिए start कर रहे था है आज की वीडियो को without wasting any time what's up guys thanks for watching another episode this is huge तो वीडियो स्टार्ट करने से बहले एम करतें से वीडियो पर thousand likes का साथ comment करकर जरूर बताएं best part of this video और हाँ चैनल पने है तो चैनल के सब्सक्राइब कर लेना नोटिफिकेशन बैल को कर लेना प्रेस और हाँ नया चैनल आने वाला है काफी जल्दी तो उसके लिए बने रहना इस चैनल पर तो यहां पर सबसे पहले बात करेंगे 26 x telephoto lens से तो भाई यह लेंस देखने में ज इससे आप focus को adjust कर सकते हैं तो भाई यह काफी जादा खतरनाक चीज है और यहां पर मैंने इससे कुछ वीडियो बनाई है एक अंकल जी टहल रहे तो उनकी कुछ वीडियो बनाई है और यह साइड साइड में आप देख सकते हैं काफी जादा blur हो चुका है लेकिन अंकल जी काफी अच्छी आ रही है और वही पर background देखा जाए तो काफी हद तक blur है लेकिन फिट से मैं कहूंगा यहां पर photos में edges को आप अगर देखेंगे तो थोड़ी खराब हो चुकी है यहां पर थोड़ा शेकी शेकी सा effect आ रहा है side-side में बट यहां पर depth की बात करूं photo के अंदर और यहां पर depth भी काफी ची देखने के लिए मिलिया और वहां पर 64 megapixel के कुछ हालात आप देखी सकते हैं तो अगर आपको phone buy करना है Redmi Note 8 Pro या कोई और phone buy करना तो भाई अभी flip card पर एक sale चाल हूँ है mobile bonanza sale जिसमें आपको 50% तक का off देखने के लिए मिल रहा है और 10% HDFC के card प सकते हैं अगर आप cash करो के through buy करेंगे कोई भी phone तो आपको क्या करना है सबसे पहले दिये गए पहले link पर जाकर आप sign up कर लीजे cash करो पर और sign up करते हैं आपको 25 रुपीज आपके cash करोगे mining section में देखने के लिए मिल जाएंगो उसके बाद दूसरा link मैंने description में दिया है उस पर क्लिक करिए वहाँ पर active rewards पर क्लिक करने के लिए विजिट रिटेलर पर क्लिक करना है उसके बाद आप direct land हो जाएंगे भाई flip card के page प करते हैं तो आपको इन पर offer देखने के लिए नहीं मिलेगा like Redmi 8, Redmi 8A, Infinix Hot 8, Infinix S5 और साथे साथ Rogue 2 तो इन पर offers नहीं है बाकी सारे phones पर आपको offers देखने के लिए मिलेगा और अगर आप 5000 से कम के phone को भाई करते हैं तो आपको 10 रुपे का cash back देखने के लिए मिल रहा है और य अब बात कर लेते हैं दूसरे camera lens की तो यह एक 3x telephoto lens इसकी build quality अभी तक की जितने भी मैंने lens यूज़ करें और सबसे बहतरीन है इसके lens की build quality काफी जादा अच्छी लगी मुझे लेकिन बाई build quality से कुछ नहीं होता तो यहां पर check करते हैं तो यह जो lens की build quality काफी जादा खत लेकुल भी चेंज नहीं करता आप lens लगा कर बात करें without lens बात करें colors आपको same ही देखने के लिए मिलते हैं लेकिन मैं बात करूं यहां पर video quality की तो भाई यह काफी जादा ऐसे मनलब stretch कर देता है video को side side में से इस lens से video बनाते हैं उतना मज़ा नहीं आता और आप यहां पर videos को देख भी सकते हैं colors आपको same देखने के लिए मिलते हैं लेकिन video की side side की edges की बात करूं तो आप यहां पर photos की बात करूं तो photo के मामले में भी थोड़ा सा मुझे weak लगा और हाँ इस camera sensor को लगा कर अगर आप zoom करते हैं वहां पर आपको video quality जाद अच्छी देखने के लिए मिलेगी तो यहां पर मेरी कुछ images लिए आप देख सकते हैं background blur नहीं है काफी सारे लोगों को यह मित है अगर मैं phone के camera पर lens लगा देता हूं तो background blur आएगा तो बाइज कुछ भी नहीं है macro lens होते हैं वह काफी जा यहां पर 26x वाला ज्यादा useful लगा क्योंकि यहां पर 3x वाला मुझे इतना ज्यादा बैटर नहीं लगा basic इसकी build quality ज्यादा अच्छी हो अब बात करते हैं किसी प्राइमेरी camera sensor को wide angle camera sensor में कैसे change कर सकते हैं उसके लिए आपको चीए यह वाला lens और यह काफी ज्यादा बहतर हैं तो आप यहां पर मैंने कुछ वीडियो बनाई है और यहां पर ऐसे pollution की वज़ा से इतनी light थी नहीं तो विदाउट एंडी फिल्टर ही मैंने capture करी और आप यहां पर देख सकते हैं तो यहां पर video quality में मुझे बिल्कुल भी loss देखने के लिए नहीं मिला side side में से फिर से यहां पर clarity में हलका full का मुझे loss देखने के लिए मिला लेकिन यहां पर जादा area देखने के लिए मिला side में थोड़ा vintage look देखने के लिए मिल चुका है आप देख सकते हैं black black थोड़ी हो चुकी है जैसे कि मैंने बताया हर camera lens में यह दिक्कत है तो camera lens देखा जाए तो काफी useful लेकिन अगर आप ऐसा सोचते हैं कि background blur हो जाएगा आप ऐसे DSLR वाली वीडियो बना सकते हैं अपने phone से 64 megapixel camera sensor को यूज करते है तो ऐसा कुछ भी नहीं है आपको offer का फायदा उठाने है तो link आपको description में मिल जाएंगे सारे तो पहुंच जाएए तो I hope कि आपको वीडियो लाइक कर देना कमेंट करकर जरूर बताएं best part of this video तो मिलते हैं जल्दे cool और exciting video में तो जब तक लिए जो मन में आए गाइस वो करें टू वाच यॉर्ट फिज टेने मित अचब वियन बाक्स गाईज बाए